हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग आज के सेशन में बात करेंगे साइक्लोन के बारे में, स्पेशली ट्रॉपिकल साइक्लोन के बारे में। ट्रॉपिकल साइक्लोन मतलब उष्णकटिबंधीय चक्रवात। लेकिन उष्णकटिबंधीय चक्रवात हम लोग पढ़ेंगे जरूर, लेकिन थोड़ा सा हम लोग ये भी जान लेते हैं कि साइक्लोन वाकई होता क्या है। तो देखिए साइक्लोन क्या है। साइक्लोन कुछ इस तरह की चक्करदार हवाओं से घिरा हुआ एक क्षेत्र होता है, जिसमें ये देखिए परिधि से केंद्र की ओर इस तरह से हवाएं चलती हैं। अब सीधी सी बात है कि अगर परिधि से केंद्र की ओर हवा चल रही है तो परिधि पर हाई प्रेशर होगा और सेंटर में क्या होगा, लो प्रेशर। इसको हम कहते हैं साइक्लोन। तो साइक्लोन क्या है? साइक्लोन चक्करदार हवाओं से घिरा हुआ क्षेत्र होता है, जिसमें परिधि पर यानी एकदम किनारे पर उच्च वायुदाब पाया जाता है और एकदम केंद्र में देखेंगे तो निम्न वायुदाब पाया जाता है। यानी परिधि से केंद्र की ओर हवाएं चलती हैं और ये हवाएं जितनी तेज चलेंगी चक्रवात की तीव्रता उतनी ही ज्यादा होती है। आपने बहुत बार सुना होगा कि ये सुपर साइक्लोन था, जिसमें हवाओं की स्पीड अगर देखा जाए तो 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ज़्यादा रहती है। तो उसका मतलब ये रहता है कि हवा की स्पीड ज़्यादा तब होगी जब इस हाई प्रेशर और सेंटर के लो प्रेशर के बीच डिफरेंस बहुत ज़्यादा होगा, तो हवाओं की स्पीड बहुत ज़्यादा होगी। दूसरी चीज, हम चूंकि बात हम लोग करने वाले हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन पर। ट्रॉपिकल साइक्लोन यानी जो भारत और उसके आसपास के क्षेत्रों में आप लोग गर्मियों में देखते होंगे साइक्लोन बनते हैं, हम लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं। बेसिकली देखिए दो तरह के साइक्लोन होते हैं, एक उष्णकटिबंधी उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं और दूसरे शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात होते हैं। तो भारत और उसके आसपास के क्षेत्रों में जो चक्रवात गर्मियों में बनते हैं उसको हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात। उष्णकटिबंधीय चक्रवात का जो क्षेत्र होता है ये 5 डिग्री से लगाकर 30 डिग्री नॉर्थ और साउथ लैटिट्यूड्स में होता है, यानी 5 डिग्री से 30 डिग्री उत्तर अक्षांश और 5 डिग्री से 30 डिग्री दक्षिण अक्षांश में होता है, और इसी को कहा जाता है उष्णकटिबंधीय चक्रवात। तो ये तो चक्रवात की एक सामान्य हमने आपको बातें बताई, क्योंकि बेसिकली हम लोग पढ़ेंगे कि ट्रॉपिकल साइक्लोन्स है क्या। दरअसल हम उस पर चर्चा करते हैं आपसे।
ट्रॉपिकल साइक्लोन, जिसको हिंदी में कहते हैं उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, ये चक्रवात का क्षेत्र क्या होता है? फाइव डिग्री से लगाकर थर्टी डिग्री नॉर्थ और साउथ लैटिट्यूड्स में होता है। इनकी जो उत्पत्ति की बातें हैं, ये बनते कब हैं? गर्मी में बनते हैं। जब भी ये बनेंगे हमेशा गर्मी में बनेंगे, और इनके लिए आवश्यक है कि जो सागर की सतह है, सागर का जो जल है, उसका टेम्परेचर 26 डिग्री सेंटीग्रेड या 27 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए। इससे कम होगा तब भी नहीं बनेंगे, ज़्यादा होगा तब भी नहीं बनेंगे। इतना टेम्परेचर होना चाहिए। एक चीज़ ध्यान रखें आप लोग, अब देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन का एरिया मैं आपको बताता हूं पूरे वर्ल्ड में कब बनेंगे और कैसे। ये देखिए, ये पूरी एरिया, ये देखिए, ये ये जो पूरी एरिया आप देख रहे हैं, ये ट्रॉपिकल साइक्लोन का एरिया होता है। कब बनेंगे? गर्मियों में बनेंगे, यानी ग्रीष्म काल में, और सागरों पर बनते हैं ये। उष्णकटिबंधी चक्रवात का जो क्षेत्र होता है वो लगभग 30 किलोमीटर से लगाकर एक माना जाता है कि 800 किलोमीटर तक ये पाया जाता है, इनका व्यास होता है ये। साथ ही साथ आपको ध्यान ये रखना है, क्योंकि हम लोग भारत में रहते हैं तो ट्रॉपिकल साइक्लोन यानी उष्णकटिबंधीय चक्रवात के बारे में हमको भारत को ध्यान में रख के पढ़ना है। अब एक चीज समझिए, जैसे आप लोगों ने परमानेंट विंड्स पढ़ी होंगी, तो 5 डिग्री से 30 डिग्री उत्तर, 5 डिग्री से 30 डिग्री दक्षिण अक्षांश में जो हवाएं चलती हैं वो हवाएं कौन सी होती हैं? वो व्यापारिक हवाएं होती हैं। 30 डिग्री से 60 से 65 डिग्री उत्तर और 30 से 60 से 65 डिग्री दक्षिण अक्षांश में जो हवाएं होती हैं वो पछुआ हवाएं होती हैं। अब भारत का क्षेत्र देखिए, क्योंकि व्यापारिक हवाएं चल रही हैं गर्मियों में यहाँ पर, तो व्यापारिक हवा की दिशा क्या होती है? व्यापारिक हवा की दिशा होती है पूरब से पश्चिम।
तो गर्मियों में ध्यान रखेंगे आप, जब बंगाल की खाड़ी में, अरब सागर में जब उष्णकटिबंधीय चक्रवात बनते हैं तो ये चक्रवात चूंकि व्यापारिक हवाओं के क्षेत्र में होते हैं और व्यापारिक हवाओं के क्षेत्र में होने के कारण इनकी जो स्वाभाविक गति करने की जो दिशा होती है वो पूरब से पश्चिम होती है। तो बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवात बनेंगे वो निश्चित रूप से भारत की तरफ आएंगे। इनकी स्वाभाविक दिशा पूरब से पश्चिम रहती है। जैसे अभी आपने देखा होगा कि हाल ही में एक चक्रवात आया मोचा। मोचा साइक्लोन की अगर हम बात करें तो मोचा साइक्लोन यहां पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास यहां कहीं था, इस जगह पर। और ये भारत में तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, इन सभी राज्यों को इसने प्रभावित किया। बार बार आप लोगों से पीसीएस में, आईएएस में ये प्रश्न पूछे जाते रहते हैं कि ये जो बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवात आते हैं, खासतौर से गर्मियों में, और खासतौर से क्या वो गर्मियों में ही आते हैं, तो वो चक्रवात भारत में ही क्यों आते हैं? तो उसका एक सीधा सा आंसर ये होता है कि चूंकि ये व्यापारिक हवाओं का क्षेत्र है, इसलिए जो भी चक्रवात बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी में बनेंगे वो व्यापारिक हवाओं के साथ पूरब से पश्चिम में गति करते हुए वो निश्चित रूप से भारत के पूर्वी तटवर्ती भाग को प्रभावित करेंगे। और उनसे जो प्रभावित होने वाले राज्य होंगे उसमें पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु ये राज्य रहते हैं, जो ऐसे चक्रवात जिनकी उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी में हुई है। लेकिन स्टूडेंट्स में एक कंफ्यूजन भी रहता है, बार बार ये प्रश्न वो करते हैं कि सर चलिए ठीक है कि बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवात बने वो निश्चित रूप से इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट को ज़्यादा प्रभावित करेंगे, लेकिन कभी-कभी कुछ साइक्लोन अरेबियन सी में बनते हैं गर्मियों में, वो भी Tropical Cyclone होते हैं। तो वो जो ट्रॉपिकल साइक्लोन जो अरेबियन सी में बन रहे हैं उनकी तो स्वाभाविक दिशा पूरब से पश्चिम होते हुए ईस्टर्न अफ्रीका कोस्ट की तरफ होना चाहिए, लेकिन उनसे भी भारत में वर्षा हो जाती है, ऐसा क्यों? तो स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि जो ग्रीष्मकाल जब भारत में रहता है, यानी जब सूर्य उत्तरायण रहता है, उत्तरायण का मतलब from twenty first March to twenty third September, इक्कीस मार्च से तेईस सितंबर तक सूर्य उत्तरायण रहता है, और उत्तरायण होने की वजह से भारत में उस समय ग्रीष्मकाल की दशा रहती है। अब भारत का आप ध्यान रखेंगे कि ये जो भारत का राजस्थान वाला रीजन है, राजस्थान, गुजरात, तो ग्रीष्मकाल में बहुत ज़्यादा गर्म रहता है।
यद्यपि अरेबियन सी में जितने भी ट्रॉपिकल साइक्लोन बनते हैं उनकी स्वाभाविक दिशा पूरब से पश्चिम होने की वजह से उनको अफ्रीका के पूर्वी तट की तरफ जाना चाहिए और वो जाते भी हैं। लेकिन चूंकि भारत में उस समय खासतौर से जो थार का रेगिस्तान और उसके आसपास का एरिया है वहां पर निम्न वायुदाब विकसित हुआ रहता है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, तो वो जो इंटेंस लो प्रेशर है, अधिकतम या तीव्रतम निम्न वायुदाब का विकास राजस्थान और उसके आसपास जो हुआ रहता है, तो इस साइक्लोन में से कुछ नमी और कुछ हवाओं को वो अपनी तरफ आकर्षित करता है। और अरेबियन सी में जो साइक्लोन गर्मियों में बनते हैं उसी में से उनकी कुछ मात्रा, कुछ नमी, कुछ प्रतिशत में हवाएं डाइवर्ट होकर चली जाती हैं राजस्थान, महाराष्ट्र और गुजरात आदि राज्यों के तटवर्ती और उसके अंदरूनी भागों में, जिसकी वजह से वहां पर कुछ मात्रा में वर्षा हो जाती है। अन्यथा व्यापारिक हवाओं में स्थित होने के कारण जो भी चक्रवात अरेबियन सी में बनेंगे उनकी स्वाभाविक दिशा पूरब से पश्चिम होती है और वो निश्चित रूप से अफ्रीका के पूर्वी तट की तरफ जाएंगे। एक चीज का हमेशा ध्यान में आप रखेंगे कि बंगाल की खाड़ी में जो साइक्लोन बनते हैं उनसे भारत में ज्यादा वर्षा होती है, लेकिन अगर कोई साइक्लोन अरेबियन सी में गर्मियों में बन रहा है तो उनसे भारत में होने वाली वर्षा की मात्रा कम रहती है, क्योंकि उनकी स्वाभाविक दिशा, जैसे मैंने पहले ही आपको बताया कि वो पूरब से पश्चिम रहती है, भारत की तरफ उनकी दिशा नहीं रहती है। सिर्फ भारत में विकसित जो इंटेंस लो प्रेशर है वो उनको अपनी तरफ आकर्षित करता है। तो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि बंगाल की खाड़ी में आने वाले चक्रवात भारत में ज़्यादा तबाही लाते हैं, ज़्यादा विनाश करते हैं, लेकिन अरब सागर में आने वाले चक्रवात भारत में उतनी मात्रा में विनाश नहीं करते हैं। अरब सागर में जो चक्रवात आएंगे उनसे ज़्यादातर जो प्रभाव पड़ता है वो महाराष्ट्र में, गुजरात में और राजस्थान में, और कह सकते हैं कि उससे भारत के कुछ और अंदरूनी हिस्सों में प्रभाव पड़ सकता है। साथ ही साथ आपने बहुत बार पेपर्स में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, समाचार वाचकों के माध्यम से ये सुना होगा, जैसे अभी चक्रवात मोचा अभी अभी गुजरा है, तो जब भी आप न्यूज़ चैनल खोलते होंगे तो उसमें एक चीज़ सामने आती है कि चक्रवात मोचा इतने घंटे के बाद फला तट को स्पर्श करेगा। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ज्योग्राफी में एक वर्ड होता है लैंडफॉल। Landfall of cyclone.
इसका मतलब ये होता है, जो आपने न्यूज़ चैनलों में सुना होगा कि चक्रवात इतने घंटे के बाद, इतने समय के बाद वो स्थल को स्पर्श करेगा या फला शहर या फला राज्य के तट को स्पर्श करेगा। उसी को ज्योग्राफिकल भाषा में कहा जाता है लैंडफॉल ऑफ the cyclone, यानी चक्रवात का लैंडफॉल हो जाना। इसको बहुत प्रैक्टिकली आप ऐसे समझिए, जितने भी उष्ण कटिबंधी चक्रवात यानी ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं जो कि गर्मियों में बनते हैं, ये मुख्य रूप से गर्मियों में सागरों पर बनते हैं। सागरों का तापमान लगभग 26 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड उस समय होना चाहिए, तभी वो उनकी उत्पत्ति होगी। उष्ण कटिबंधी चक्रवात जितनी देर तक सागर पर रहेगा वह उतना ही ज्यादा तीव्र होगा, उसमें हवाओं की गति उतनी ज्यादा होगी, नमी की मात्रा उतनी ज्यादा होगी और होने वाली वर्षा की मात्रा उतनी ज्यादा होगी। जैसे अगर कोई साइक्लोन बिल्कुल कोस्टल एरिया के पास निर्मित हुआ तो इसका मतलब उसका लैंडफॉल जल्दी हो जाएगा, उसकी इंटेंसिटी उतना बढ़ने नहीं पाएगी। लेकिन अगर कोई साइक्लोन कोस्टल रीजन से दूर कहीं निर्मित हो रहा है तो पूरब से पश्चिम दिशा में आगे बढ़ते हुए और तट तक पहुंचने के दरमियान उसको एक लंबा समय बिताना पड़ता है और उस लंबे समय के दरमियान उस सागर पर रहता है। और ध्यान रखिएगा, जितनी देर तक वो सागर पर रहेगा उतनी ही ज्यादा मात्रा में वो ताकतवर होता चला जाएगा। जैसे ही साइक्लोन स्थल को टच करता है, चाहे वो भारत के तमिलनाडु राज्य के तट को स्पर्श करे, आंध्र प्रदेश को टच करे, उड़ीसा को टच करे, पश्चिम बंगाल राज्य को टच करे, केरला को टच करे, जैसे ही स्थल को टच करेगा तो ये मान के चलिए कि वहीं से साइक्लोन का कहा जाता है कि लैंडफॉल हो गया है, यानी साइक्लोन ने अब सागर को छोड़ दिया है और वो स्थल पर उतर आया है। जितनी देर सागर पर था उसकी गति, उसकी तीव्रता, नमी की मात्रा, वर्षा की मात्रा बढ़ रही थी। लेकिन जैसे ही स्थल पर वो उतरता है, वहीं से उसमें ये मान के चलिए कि वहीं से ब्रेक लगना शुरू होता है। जैसे आप कार चलाते हैं, सौ की स्पीड में गाड़ी चल रही है, तो आप इमरजेंसी ब्रेक भी लेते हैं तब भी गाड़ी घसीटते हुए कुछ आगे तक चली जाती है। ठीक वही स्थिति यहां भी होती है। जैसे ही साइक्लोन का लैंडफॉल हुआ, जैसे ही साइक्लोन ने स्थल को टच किया, साइक्लोन में वहीं से ब्रेक लगना शुरू होता है। यानी ये मान के चलिए कि वहां से हवाओं की गति धीरे-धीरे मंद होनी शुरू हो जाती है, नमी की मात्रा धीरे-धीरे कम होनी शुरू हो जाती है।
हवाओं की गति कम होनी शुरू हो जाती है, वर्षा होनी कम शुरू हो जाती है और जैसे जैसे साइक्लोन फिर देश के अंदरूनी हिस्सों में पहुंचेगा वैसे वैसे इन सभी चीज़ों की मात्रात्मक कमी दर्ज की जाती है और अंदरूनी हिस्से में जाते जाते चक्रवात धीरे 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 समाप्त होते होते बिल्कुल समाप्त हो जाता है। तो इसको कहा जाता है ट्रॉपिकल साइक्लोन, जो कि भारत में और उसके पड़ोसी देशों में यानी गर्मियों में बनता है। और खास तौर से ध्यान रखिएगा, पाँच डिग्री से तीस डिग्री उत्तर और पाँच डिग्री से तीस डिग्री दक्षिण अक्षांश में ये पूरे ग्लोब पर आप देखेंगे गर्मियों में निर्मित होगा। बहुत बार परीक्षाओं में आपसे पूछा जाता है, जैसे कुछ टर्मोलॉजी आती पूछी जाती है, जैसे एक टर्मोलॉजी है हरिकेन, टाइफून, विली विलीज, चक्रवात, बागियो। तो बहुत बार आपसे ये पूछा जाता है ये है क्या। ध्यान रखेंगे ये जितने भी टर्मोलॉजी हमने यहाँ पर लिख रखी है ये सभी क्या है, ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है और ये उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के अलग-अलग स्थानीय नाम हैं। जैसे जब हम बात हरिकेन की करते हैं, ये देखिए मैक्सिको की खाड़ी है। मैक्सिको की खाड़ी से चक्रवात बन के संयुक्त राज्य अमेरिका के मैदानी इलाकों में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर इस एरिया में उनसे वर्षा होती है, उसको क्या कहा जाता है, हरिकेन कहते हैं। टाइफून, देखिए ये दक्षिण चीन सागर है, यहां पर जो साइक्लोन बनता है वो साइक्लोन चाइना की तरफ आगे बढ़ता है, चाइना में उससे वर्षा होती है, यानी दक्षिण चीन सागर में उत्पन्न होने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को क्या कहा जाता है, टाइफून। विली विलीज, जब यही चक्रवात ऑस्ट्रेलिया के आसपास बनते हैं तो इसको कहा जाता है विली विलीज। बागियो, फिलीपींस, फिलीपींस में बनने वाले चक्रवातों को क्या कहा जाता है, बागियो। और भारत में और उसके आसपास के जो देश हैं वहां बनने वाले चक्रवातों को कहा जाता है, खासतौर से साइक्लोन ही कहते हैं, चक्रवात। तो एक बार मैं इसको समराइज कर रहा हूं, ध्यान से आप इसको सुनिए। पहली चीज, हम चक्रवात की बात करते हैं। चक्रवात निम्न वायुदाब के केंद्र होते हैं। चक्रवात के केंद्र में निम्न वायुदाब होता है, परिधि पर उच्च वायुदाब होता है। परिधि से केंद्र की ओर हवाएं चलती हैं।
और परिधि से केंद्र के बीच वायुदाब का जितना ज़्यादा अंतर होगा, हवाओं की गति उतनी ही ज़्यादा होगी, उतनी तेज होगी। और जब यही अंतर 180 किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा हो जाता है, तब वह सुपर साइक्लोन की श्रेणी में आ जाता है। ध्यान रखेंगे, दुनिया में दो तरह के चक्रवात होते हैं, उष्णकटिबंधी चक्रवात और दूसरे शीतोष्ण कटिबंधी चक्रवात। उष्णकटिबंधी चक्रवात 5 डिग्री से 30 डिग्री उत्तर और 5 डिग्री से 30 डिग्री दक्षिण अक्षांशों में होते हैं, जो हमारा आज का टॉपिक भी था। और दूसरा जो शीतोष्ण कटिबंधी चक्रवात होते हैं, जो हम कभी फिर आपको बताएँगे, वो 30 या 35 डिग्री से लगाकर 60 से 65 डिग्री उत्तर और 30 या 35 डिग्री से लगाकर 60 से 65 डिग्री दक्षिण अक्षांशों में बनते हैं और इनकी दिशा पश्चिम से पूरब होती है, जो भारत में शीतकाल में प्रवेश करते हैं, जिसको भारत में हम पश्चिम विक्षोभ कहते हैं, जिसको हम कभी आगे चल के आपको हम बताएँगे। उष्णकटिबंधी चक्रवात, जैसा कि हमारा टॉपिक ही था, उष्णकटिबंधी चक्रवात भारत और उसके पड़ोसी देशों में गर्मियों में सागरों पर बनते हैं। जैसा अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो 5 डिग्री से 30 डिग्री उत्तर और 5 डिग्री से 30 डिग्री दक्षिण अक्षांश। सागर की सतह का तापमान, जो सी सरफेस का जो टेम्परेचर है, वो लगभग 26 या 27 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। गर्मियों में बनेंगे, दिशा इनकी व्यापारिक हवा के क्षेत्र में स्थित होने के कारण पूरब से पश्चिम रहती है। जितनी देर सागरों पर रहेंगे उतने ही ज्यादा ताकतवर होंगे, पावरफुल होंगे, इंटेंसिटी इनकी बढ़ती जाएगी, नमी की मात्रा बढ़ती जाएगी, वर्षा की मात्रा बढ़ती जाएगी। और जैसे ही ये स्थल को टच करते हैं तो वहां पर एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की जाती है, लैंडफॉल ऑफ the cyclone, यानी चक्रवात ने अब स्थल को टच कर दिया। जैसे ही स्थल को उष्णकटिबंधीय चक्रवात टच करते हैं उनकी गति कम हो जाती है और जैसे जैसे वो स्थल पर आगे बढ़ते हैं उनकी गति मंद होते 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 वो धीरे धीरे समाप्त हो जाते हैं। जैसे अभी हाल ही में साइक्लोन आया मोचा। मोचा नामक साइक्लोन अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास था। हमेशा ध्यान में रखेंगे, उष्णकटिबंधीय चक्रवात भारत के पूर्वी भाग में स्थित बंगाल की खाड़ी में भी बनते हैं गर्मियों में, और भारत के पश्चिमी भाग में अरब सागर में भी गर्मियों में बनते हैं। लेकिन बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवात, उष्णकटिबंधीय चक्रवात बनेंगे उनसे भारत में ज्यादा विनाश होता है, क्योंकि उनकी स्वाभाविक दिशा पूरब से पश्चिम होने के कारण भारत के पूर्वी तटवर्ती राज्य उससे सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं। जैसे पश्चिम बंगाल की बात की जाए, उड़ीसा की बात की जाए, आंध्र प्रदेश की बात की जाए, तमिलनाडु की बात की जाए। लेकिन वहीं पर जो अरब सागर के चक्रवात होते हैं, वो चक्रवात भारत में उनकी सीधी सीधी दिशा नहीं होती, वो चक्रवात सीधे सीधे आगे बढ़ते हुए अफ्रीका के पूर्वी तटवर्ती क्षेत्र की ओर आगे बढ़ते हैं। क्योंकि भारत में उस समय ग्रीष्मकाल रहता है और ग्रीष्मकाल रहने की वजह से राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और उसके आसपास के स्थलीय भागों में निम्न वायुदाब का विकास हुआ रहता है। अब चूंकि वहां पर स्थल पर निम्न वायुदाब है तो सागर पर यहाँ पर अपेक्षाकृत उच्च वायुदाब और नमी वाली हवाएं हैं, तो वही नमी वाली जो हवाएं हैं वो कहीं ना कहीं इंटेंस लो प्रेशर की तरफ आकर्षित होती हैं और भारत के अंदरूनी क्षेत्रों में, महाराष्ट्र में, गुजरात में, राजस्थान में और उसके आसपास के क्षेत्रों में जाकर थोड़ी बहुत मात्रा में वर्षा करती हैं। लेकिन उसका जो मेजर पार्ट है वो मेजर पार्ट धीरे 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 आगे बढ़ते हुए अफ्रीका के पूर्वी तटवर्ती भाग की तरफ जाता है और वहां पर वर्षा करता है। यानी इसका मतलब यह हुआ कि बंगाल की खाड़ी से जो चक्रवात बनेंगे उनसे वर्षा भारत में ज़्यादा होगी और जब वो चक्रवात अरब सागर में बनेंगे तो उनसे भारत में वर्षा कम होगी। हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि भारत का ये जो पूर्वी तटवर्ती भाग है ये गर्मियों में खासतौर से मार्च से लगाकर और मिड जून तक प्रतिवर्ष बहुत ज़्यादा प्रभावित रहता है और प्रभावित होने के पीछे मूल रूप से यही उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं। प्रतिवर्ष आप देखेंगे दो चक्रवात, तीन चक्रवात, चार चक्रवात, कभी कभी पाँच पाँच छः छः चक्रवात यहाँ पर आ जाते हैं। तो ये सारी बातें हैं भारत के बारे में जो कि गर्मियों में उष्णकटिबंधीय चक्रवात के साथ घटित होती हैं। हाँ, एक चीज ध्यान रखिएगा, तटवर्ती भागों में उससे नुकसान तो होता है, लेकिन एक चीज और है, कई कई बार आपसे प्रश्न भी पूछा गया है कि भारत के पूर्वी तटवर्ती भाग में उष्णकटिबंधीय चक्रवात से विनाश होता है, लेकिन क्या भारत के मध्यवर्ती या अंदरूनी इलाकों में क्या वही विनाश होता है? तो उसका जवाब होगा कि शायद वो विनाश नहीं होता। उससे कहीं ना कहीं किसानों को, फसलों को, आम जनजीवन को बड़ा लाभ मिलता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए यहां से कोई साइक्लोन बना, ये इस एरिया में एक साइक्लोन बना और वो साइक्लोन धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए तटवर्ती भाग की तरफ आगे आया, तो तटवर्ती भाग तो इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे, नुकसान होगा। जैसे वहाँ की फसलें नष्ट हो सकती हैं, वहाँ के जो नाविक हैं जो रोज़ मछलियाँ पकड़ते हैं उनकी जीविका पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो जाता है कुछ दिनों के लिए। ये सब सारी बातें होती हैं। मत्स्य उद्योग कुछ समय के लिए डिस्टर्ब हो जाता है। लेकिन चूंकि ग्रीष्मकाल है और भारत का जो अंदरूनी हिस्सा है वो बिल्कुल तप रहा है, गर्म है इस समय, तो अंदरूनी इलाकों में उस मैक्सिमम टेम्परेचर से कुछ समय के लिए राहत मिल जाती है। गर्मियों में किसानों के लिए अपने फसलों की सिंचाई करना एक बड़ा ही कठिन काम होता है। तो ऐसे में अगर इस तरह के चक्रवात आते हैं तो किसानों को उनकी फसलों के लिए बड़ा लाभ मिलता है। यानी इसका मतलब यह हुआ कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात से अगर भारत और उसके तटवर्ती राज्यों को या तटवर्ती देशों को हानियाँ हैं तो उससे होने वाले कुछ लाभ भी हैं, यानी हानि के साथ साथ लाभ भी दिखाया जाता है। That's all. ठीक है।